हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Tapti Study Classes चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कक्षा_ग्यारहवीं_हिंदी के लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण कवि परिचय। ठीक है, कवि परिचय में आपको कौन सा आने वाला है यहाँ पर मैं बता रही हूँ आपको। अक्क महादेवी आपको बहुत श्योर है कि आएगा ही आएगा कवि परिचय कल के पेपर में। ठीक है, तो इसको आप यदि करना चाहते हैं कंप्लीट तो फटाफट से कर लीजिए। आपको मैं बहुत शॉर्ट में बताऊंगी और आप इसको पूरा आज ही याद कर लोगे क्या, इनफैक्ट वीडियो देखते देखते ही आप इसको याद कर लोगे। ठीक है, आपको ज़्यादा जरूरत भी नहीं पड़ेगी, केवल समझ के करना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप अक्क महादेवी का कवि परिचय अभी के अभी कर लोगे। ठीक है, तो क्या करना है, दो रचना है, वचन सौरभ, दो भी नाम ही है, समझ लीजिए नाम जैसे ही, दो रचना आपको याद हो जाए, या फिर सृष्टि के वचन या स्वर वचन, ये दो कोई भी आप याद कर लीजिएगा, आपको याद हो जाएगी। ठीक है, फिर भाव पक्ष कला पक्ष आता है और साहित्य में स्थान। इसके जो आपको कवित्री में यदि आता है तो अक्का महादेवी और निर्मला पुतुल तो बहुत चांसेस है कि आना चाहिए। ठीक है, और भवानी प्रसाद मिश्र मैंने आपको बताया, तो इनमें से कोई एक तो गारंटीड हंड्रेड परसेंट श्योर है, लेकिन अक्का महादेवी का कर लीजिए क्योंकि इनके चांस हम नहीं ले सकते, इनका आ सकता है। कन्नड़ की कवित्री थी, तो दो रचनाएं में वचन सौरभ, स्पीकिंग ऑफ शिवा बहुत अच्छी रचना है भी, या फिर स्वर वचन सृष्टि के वचन। वचन से याद रख लीजिए कि तीन रचना हो गई, अगर नहीं आ रहा है दिमाग में तो वचन से याद रख लीजिएगा। ठीक है, आ ही जाएगी दो रचना, तो वीडियो देखते से ही याद हो जाएगी। एक वचन या सृष्टि के वचन या स्वर वचन या स्पीकिंग ऑफ शिवा या सौरभ, इनमें से कोई दो आपको दिमाग में रह गई तो अच्छी बात है। ठीक है, भाव पक्ष कला पक्ष तो अक्का महादेवी क्योंकि दक्षिण भारत संबंधित है तो यहीं की वो कवित्री है, तो उन्होंने शिव भक्त उनकी पहचान के रूप में बताई। ठीक है, आपको ज्यादातर जो है लिंगायत समुदाय दक्षिण भारत तरफ ही मिलेगा। ठीक है, यानी जो शिव के भक्त होते हैं ना वो। अक्का महादेवी दक्षिण भारत के भक्ति आंदोलन की प्रमुख कवित्री है। ईश्वर भक्ति, पितृसत्ता का विरोध, ठीक है, ईश्वर की भक्ति में लीन और पितृसत्ता के विरोध, शिव भक्त इनकी पहचान थी। ये मैंने बताया जैसा आपको, बिल्कुल इनकी पहचान उसी है। उनकी मातृभाषा कन्नड़ थी जो सहज सरल थी। ठीक है, इनकी कन्नड़ मातृभाषा है, जैसे नाम से समझ में आ रहा है अक्कम। अक्का का मतलब बहन होता है, वैसे अक्का भी कहते हैं कन्नड़ में, बहन को अक्का कहते हैं। ठीक है, तो उनका नाम वही है अक्का महादेवी, बहन महादेवी। हमारे इधर जो हिंदी की प्रसिद्ध कवित्री है वो महादेवी वर्मा जी है, वैसे ही इनको नाम दिया अक्का महादेवी। ठीक है, उनकी जैसी समझ लीजिए। गेय शैली में काव्य रचना इन्होंने की है और अलंकारों का यदा कदा प्रयोग किया। ठीक है, और थोड़ा शब्द भी लिख सकते हैं, चूंकि ये कन्नड़ अभिनेत्री तो उनके बारे में हम ज़्यादा हिंदी तत्सम तद्भव ऐसे शब्द तो नहीं यूज़ कर सकते, लेकिन जो अलग वाले परिचय है उनमें आप ये लिख सकते हो। ठीक है, प्रेमचंद जी के इसमें तो पूरा आपको वही लिखना है। साहित्य में स्थान लिख देंगे, कन्नड़ साहित्य की लोकप्रिय प्रसिद्ध कवित्री थी, कन्नड़ साहित्य में इनका महत्वपूर्ण स्थान है और साहित्य में इनका महत्वपूर्ण स्थान है, अभूतपूर्व स्थान है, ऐसा भी आप इसमें लिख सकते हो। ठीक है, अक्का महादेव का कवि परिचय अभी कभी कर लीजिए वीडियो देखते हुए। ये वीडियो आपको इसलिए बनाया बताया गया है ताकि आप इसमें अक्का महादेवी का केवल सुनकर ही याद कर सको और आपको याद हो जाए और आपके जो नंबर है ना ये कंफर्म हो जाए कवि परिचय का। ठीक है, तो वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर करें, चैनल फर्स्ट टाइम है चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।